परिचय आज छुटी का दिन है और हम शाम को खरीदारी करने बाजार जाएंगे टीना कृपया मुझे गिलास ठंडा पानी दो हाँ अभी लाई पिता जी पिता जी आपके लिए पानी धन्यवाद टीना पिता जी मैं आपसे कुछ पूछना चाहती हूँ हाँ हाँ पूछो रेफ्रिजरेटर कैसे कारे करता है रेफ्रिजरेटर के अंदर कूलिंग, शीतलन कैसे होती है बहुत अच्छा प्रशन पूछा है टीना क्या तुम्हें नहीं पता कि रेफ्रिजरेटर उश्मगतिकी के सिधान्त पर कारे करता है उश्मा गतिकी वह क्या होता है पिता जी उश्मा गतिकी उश्मा के विनियम का अधियायन है और हमारा रेफ्रिजरेटर इस सिध्धान्त पर कारे करता है अर्थात यह अंदर से बाहर की ओर उश्मा को पंप करता है ठीक है पिता जी मुझे मेरा उत्तर मिल गया और मैं उश्मा गतिकी के बारे में और अधिक जानना चाहती हूँ आज आईए उश्मा गतिकी के बारे में और अधिक अधियायन करें उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे उश्मा गतिकी को परिभाशित करना तापिये समय अवस्था को जानना उश्मा गतिकी के नियमों को परिभाशित करना उश्मा आंतरिक उर्जा और कारे को परिभाशित करना विशिष्ट उश्मा धारिता की गणना करना उश्मा गतिकी अवस्था चरों और अवस्था के समीकरण का विशलेशन करना उश्मा गतिक प्रक्रमों को समझना, उश्मा इंजन, रेफ्रिजरेटर और हीट पंप का विशलेशन करना, उत्क्रमनिये और अनुत्क्रमनिये प्रक्रमों को परिभाशित करना, कनार्ट इंजन को समझना, परिभाशा उश्मा गति की भौतकी की वह शाखा है जिसमें उश्मा और तापमान और उश्मा एवं उर्जा के अन्य रूपों के अंतह रूपांतरण की अवधारणाओं का अधेयन किया जाता है उश्मा गति की एक स्थूल दर्शिये विज्ञान है यह स्थूल निकायों का वर्णन करती है और द्रवे की आनविक संग्रचना की व्याख्या नहीं करती है रेफ्रिजरेटर, रूम हीटर, स्वेटिंग वाटर बॉटल, विंडशील्ड, मिस्टिंग, दैनिक जीवन में उश्मा गतिकी के कुछ समानने उदाहरण है तापिय सम्यावस्था तापिय सम्यावस्था किसी निकाए की वह अवस्था होती है जिसमें स्थूल दर्शी चर जो निकाए को विशेष्टा प्रदान करते हैं समय के साथ नहीं बदलते आईए एक उदाहरण लें सर्दी के मौसम में जब आप अपने घर का दर्वाजा खोलते हैं तो उश्मा बाहर के तापमान को संतुलित करने के लिए बाहर निकलती है कुछ समय बाद आप महसूस करते हैं कि घर के अंदर और बाहर का तापमान एक समान है यह तापिय सम्यावस्था के कारण होता है तापिय सम्यावस्था वातवरण और दीवार की प्रकृती पर निर्भर करती है जो निकाय को वातवरण से अलग करती है उश्मा गतिकी के शुनवे नियम के अनुसार यदि दो निकाई A और B एक तीसरे निकाई C के साथ अलग अलग समयावस्था में हैं, तो निकाई A और B एक दूसरे के साथ समयावस्था में होते हैं. वह भौतिक राशी जो यह निर्धारित करती है कि कोई निकाय एक दूसरे निकाय के साथ सम्यावस्था में है या नहीं तापमान कहलाती है अब शूनमे नियम को इस प्रकार व्यक्त किया जा सकता है तापमान एक ऐसी अदिश राशी है जो सभी उश्मगतिक निकायों का एक गुण है इस प्रकार तापमान की सम्ता तापिय सम्यावस्था के लिए आवशक व अनिवारे शर्त है आंतरिक उर्जा, उश्मा और कारे आंतरिक उर्जा उर्जा की वह मात्रा जो किसी पिंड में इसके अनुओं और उनकी अनियोय क्रिया से उत्पन अनियमित गती के कारण होती है आंतरिक उर्जा कहलाती है उश्मा वह उर्जा जो एक पिंड से दूसरे पिंड में उनके तापांतरों के कारण प्रवाहित होती है उश्मिय उर्जा कहलाती है कारे निकाय पर बाहे समानी करित यांत्री किये सीमाओं में परिवर्तनों द्वारा एक निकाय से दूसरे निकाय में स्थानांत्रित उर्जा को कारे के रूप में जाना जाता है आईए एक उधारण लें एक पात्र में एक गैस रखी जाती है गैस के उपर एक पिस्टन लगा दिया जाता है जब अणूओं में प्रसार होता है तो यह बहुत अधिक आयतन घेर लेती है यह विस्थापन किया गया कार्य है उश्मा गतिकी का प्रथमनियम किसी निकाय की आंतरिक उर्जा यू उर्जा स्थानांतरण के दो तरीकों द्वारा बदल सकती है उश्मा और कार्य उश्मा गतिकी के प्रथमनियम के अनुसार निकाय को दी जाने वाली उर्जा Δ Q का कुछ भाग निकाय की आंतरिक उर्जा Δ U को बढ़ाने और शेश वातावरण पर कारे Δ W करने में व्य होती है डेल्टा क्यू बराबर डेल्टा यू प्लस डेल्टा डबल्यू जहां डेल्टा क्यू बराबर वातावरण द्वारा निकाय को दी जाने वाली उश्मा डेल्टा डबल्यू बराबर वातावरण पर निकाय द्वारा किया गया कार्य डेल्टा U बराबर निकाय की आंतरिक उर्जा में परिवर्तन यदि निकाय को दी जाने वाली उश्मा वातावरन पर कारे करने में निकाय द्वारा पूर्ण रूप से प्रयुक्त हो जाए तो डेल्टा U बराबर शून्य इससे प्राप्त होता है डेल्टा Q बराबर डेल्टा W किसी पदार्थ की विशिष्ट उश्मा, उश्मा की वह मात्रा है जो पदार्थ के एक आंक द्रवेमान का तापमान एक केल्विन या एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवशक हो M द्रवेमान के एक ठोस का तापमान डेल्टा T तक बढ़ाने के लिए डेल्टा Q उश्मा की आवशक्ता है जिसे इस प्रकार व्यक्त किया जाता है डेल्टा Q बराबर M C डेल्टा T मोलर विशिष्ट उश्मा C बराबर 1 बटे N गुणा DQ बटे DT लगभग दी गई मात्रा तक प्रतेग धातू के तापमान को बढ़ाने के लिए प्रती अनू 25 जूल मॉल इन्वर्स Celsius इन्वर्स की जरूरत होती है तापमान के साथ ठोसों की विशिष्ट उश्मा का परिवर्तन शून्ने डिग्री से 100 डिग्री सेल्सियस तक तापमान के फलन के रूप में जल की विशिष्ट उश्मा को आलेखित किया गया है उदाहरण आईए एक उदाहरण ले एक ब्रेड से प्राप्त उर्जा द्वारा साथ किलोग्राम भारवाला एक व्यक्ति कितने मीटर तक चड़ सकता है यदि वह एक लाख कैलोरी उश्मा उत्पन करती है मानले की मानव शरीर 28 प्रतिशत की कारेक शमता से कारे करता है जी का उसत मान 9.8 मीटर प्रतिसेकेंड वर्ग लें आईए हल देखें यहां द्रवेमान और कारेक शमता दी गई है जो क्रमशह 60 किलोग्राम और 28 प्रतिशत है मान लीजे कि अभिशिष्ट उंचाई H है अब हम जानते हैं कि किया गया कारे स्थितिज उर्जा के बराबर होता है अत है इसे सरल करने पर हम प्राप्त करते हैं 60 गुणा 9.8 गुणा H जूल इसकी गणना करने पर हमें प्राप्त होता है 586 H प्रति 4.2 जूल प्रकरम से संबध उश्मा बराबर 1,00,00 कैलरी गणना करने पर हमें प्राप्त होता है 28 बटे 100 गुणा 1,00,00, जो बराबर है 588 H बटे 4.2 क अत है H बराबर 200 मीटर अत है व्यक्ति 200 मीटर तक चड़ सकता है उश्मा गतिक अवस्था चर और अवस्था समीकरण जब कोई निकाय अपने वातावरण के साथ समाने अवस्था में होता है तो निकाय का दाब P, आयतन, V और तापमान T निकाय की उश्मा गतिक अवस्था की व्याख्या करता है इन्हें अवस्था चर्भी कहा जाता है समिकर्ण अवस्था किसी पदार्थ द्वारा संतुष्ट, P, V और T के मध्ये एक संबंध है सरल्तम अवस्था समिकर्ण आदर्श गैस समिकर्ण है जब हम एक विशिष्ट तापमान के लिए दाब और आयतन के मध्ये एक ग्राफ खींचते हैं तो प्राप्त वक्र समतापी कहलाता है CO2 के लिए अलग-अलग समतापियों के आलेख इस प्रकार है उश्मा गतिक प्रकरम स्थैतिक कल्प प्रकरम ऐसा निकाए जो अपने चरों को इतनी मंद गती से बदलता है कि यह पूरी प्रकरम में अपने वातावरन के साथ तापिय या तांत्री किये समावस्था में रहता है स्थैतिक कल्प प्रकरम में प्रतेक चरण में निकाय और वातावरन के दाब और आयतन में बहुत कम अंतर होता है सम आयतनिक प्रकरम सम आयतनिक प्रकरम में आयतन नियत रहता है गैस पर या गैस द्वारा कोई कारे नहीं किया जाता है गैस द्वारा अवशोशित उश्मा पूरी तरह से इसकी आंतरिक उर्जा और इसके तापमान को परिवर्तित करने में व्याय होती है नियत आयतन पर उश्मा की दी गई मात्रा के लिए ताप मान में परिवर्तन का निर्धारन गैस की विशिष्ट उश्मा द्वारा किया जाता है समदाभी प्रकरम समदाबी प्रकरम में दाब निश्चित रहता है अवशोशित उश्मा का कुछ भाग आंतरिक उर्जा को बढ़ाने में और कुछ भाग कारे करने में व्याय होता है नियत दाब पर उश्मा की दी गई मात्रा के लिए तापमान में परिवर्टन गैस की विशिष्ट उश्मा द्वारा निर्धारित होता है चक्रिय प्रकरम चक्रिय प्रकरम में निकाय अपनी मूल अवस्था में वापस लोटाता है चूंकि आंतरिक उर्जा एक अवस्था चर है एक चक्रिय प्रकरम के लिए डेल्टा यू बराबर शूने अवशोशित कुल उश्मा निकाय द्वारा किये गए कारे के बराबर होती है समतापी एवं स्थिरोश्म प्रकरम समतापी प्रकरम इस प्रकरम में निकाय का तापमान नियत रहता है एक आदर्श गैस के मोलों की दी गई संख्या के लिए हमारे पास है PV बराबर NRT जहां N बराबर मोलों की संख्या T बराबर गैस का तापमान R बराबर सार्वत्रिक गैस नियंतांक चुंकि T नियत है इसलिए PV भी नियत है समतापी प्रकर्मों की आवशक शर्ते है तापमान नियत रहना चाहिए परिवर्तन मंद दर पर होने चाहिए गैस की विशिष्ट उश्मा अनन्त हो स्थिरोश्म प्रकरम इस प्रक्रिया में निकाय और वातावरन के मद्धे उश्मा का कोई विनियम नहीं होता है डेल्टा क्यू बराबर शूने स्थिरोश्म प्रकरमों के लिए आवशक शर्ते हैं उश्मिय उर्जा का कोई स्थानांतरन नहीं होना चाहिए परिवर्तन तीवर दर पर होने चाहिए विशिष्ट उश्मा शूने हो एक आदर्श गैस का दाब आयतन वक्र दो समतापियों को जोडने वाले दो स्थिरोश्म प्रकरमों को प्रदर्शित करता है उश्मा इंजन उश्मा इंजन एक ऐसा उपकरण है जो एक कुंड से निकलने वाली उश्मा के एक भाग को उच्चे तापमान पर उपयोगी कारे में बदलता है और शेश को निम्न तापमान पर कुंड को निराकरित कर देता है उश्मा इंजन चार घटकों से मिलकर बनता है स्रोत जहां से उश्मा निकलती है Sink, जहां उश्मा के एक भाग को निराकृत किया जाता है Kारेकारी पदार्थ, कुछ गैस या जलवाश जो कोई उपयोगी कारे करने के लिए फैलता है Machine, कोई यांतरिक निकास जिस पर उपयोगी कारे किया जाता है कुछलता, उश्मा इंजन की कुछलता को किये गए कारे और स्रोत से निकलने वाली उश्मा के अनुपाद द्वारा व्यक्त किया जाता है कुछलता बराबर 1-Q2-Q1 Refrigerator और Heat Pump किसी refrigerator में ठंडे कुंड से गरम कुंड की और उश्मिय उर्जा का प्रवाह यह T2 पर ठंडे कुंड से उश्मा की Q2 मात्रा अवशोशित करता है एक बाहे कारक द्वारा इस पर कारे किया जाता है और T1 पर गरम कुंड पर उश्मा की Q1 मात्रा निराकरित होती है निकाए एक बाहे कारक द्वारा संचालित होता है रेफ्रिजरेटर का निश्पादन गुणांक एलफा बराबर Q2 बटे Q1 माइनस Q2 उश्मा गतिकी का द्वितिय नियम उश्मा गतिकी के प्रथम नियम की निमलिखित सीमाए है यह उस दिशा को इंगित नहीं करता है जिसमें परिवर्तन हो सकता है उश्मा गतिकी का प्रथम नियम इस बारे में कोई विचार नहीं देता कि परिवर्तन किसी सीमा तक होता है उश्मा गतिकी का द्वितिय नियम प्राकृतिक रूप से होने वाले उर्जा रूपांतरन की दिशा के बारे में जानकारी देता है द्वितियनियम के दो प्रमुख कथन इस प्रकार है क्लासियस कथन ऐसे उपकरण का निर्मान करना असंभव है जो जब एक चक्रिय प्रक्रय में परिचालित हो तो एक ठंडे पिंड से गरम पिंड में उश्मा स्थानांतरन के अतिरिक्त कोई अन्य प्रभाव उत्पन ना करे केल्विन प्लांक कथन ऐसे उपकरण का निर्मान करना असंभव है जो जब एक चक्रिय प्रकरम में परचालित हो तो एक स्रोथ से उश्मा लेकर इसे पुरी तरह से कारे में रूपांत्रित कर दे उत्क्रमनिये और अनुत्क्रमनिये प्रकरम उत्क्रमनिय प्रकरम यह वह प्रकरम है जिसे पुनहे विपरीत दिशा में प्राप्त किया जा सकता है ताकि निकाय और वातावरण प्रत्यक्ष प्रकरम में प्रतेक्चर्ण पर उसी एक समान अवस्था से गुजरते हैं विद्युत अबघटन एक स्प्रिंग का मंद स्पीडन एवं विरलन उत्क्रमनिय प्रकरम के उधारण हैं अनुत्क्रमनिय प्रकरम यह एक ऐसा प्रकरम है जो अपनी मूल अवस्था में वापस नहीं लोटते निकाय प्रत्यक्ष प्रकरम में एक समान मध्यस्थ अवस्था से नहीं गुजरता है सभी रासायनिक अभिक्रियाएं और प्रकरितिक प्रकरम अनुत्क्रमनिय प्रकरम के उधारण हैं कनाट इंजन कनाट का इंजन उत्क्रमनिय चक्र के कारे करता है जिसे कनाट का चक्र कहा जाता है एक कनाट के चक्र में निम्न चरण होते हैं समतापी प्रसार सिलेंडर स्रोत के साथ तापिये संपरक में रखा जाता है और पिस्टनों पर धीरे धीरे भार घटाया जाता है गैस नियत तापमान T1 पर समतापिय रूप से फैलती है और आयतन V1 से बढ़कर V2 हो जाता है इस प्रसार के दौरान अवशोशित उश्मा की मात्रा Q1 है स्थिरोश्म प्रसार सिलेंडर को एक अचालक स्टैंड पर रखा जाता है और पिस्टनों के भार को और घटाया जाता है स्थिरोश्म प्रसार तब तक होता है जब तक की तापमान गिरकर सिंक के T2 तक नहीं पहुँच जाता गैस का आयतन V2 से बढ़कर V3 हो जाता है और इसका तापमान T1 से गिरकर T2 हो जाता है समतापी स्पीडन सिलेंडर को सिंक पर रखा जाता है और पिस्टन पर भार को बहुत धीरे-धीरे बढ़ाया जाता है गैस T2 पर समतापीय रूप से संपीडित होती है और इसका आयतन V3 से घटकर V4 हो जाता है समतापी स्पीडन के दौरान निराकरित उश्मा Q2 है स्थिरोश्म स्पीडन सिलेंडर को अचालक स्टैंड के उपर रखा जाता है और भार को और बढ़ाया जाता है स्थिरोश्म स्पीडन तब तक होता है जब तक कि गैस का तापमान स्रोथ के तापमान को बढ़ा नहीं देता इस प्रकार गैस का आयतन और घटकर V4 से V1 हो जाता है और इसका तापमान T2 से बढ़कर T1 हो जाता है एक कनाट चकर की कुशलता है Q1 बटे Q2 बराबर T1 बटे T2 क्या आप जानते हैं क्लासियस ने दिखाया कि प्रतेक घटना वास्तव में इसलिए होती है क्यूंकि उर्जा उच्चे उर्जा वाले क्षेत्रों से निम्न उर्जा वाले क्षेत्रों की और गरम क्षेत्र से ठंडे क्षेत्रों की और गती करती है एक बार उर्जा के उश्मा में बदल जाने पर या नश्ट हो जाने पर इसका पुनहे उप्योग नहीं किया जा सकता जैसे कि बर्फ के पिघल जाने पर आप उससे पुनहे इगलू नहीं बना सकते उश्मा गतिकी के द्वितिय नियम के अनुसार प्रतेक बार उप्योग करने पर उर्जा नश्ट होती है इसलिए ब्रह्मान की एंट्रैपी बढ़नी चाहिए सारांच आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं उश्मा गतिकी भौतिकी की वह शाखा है जो उश्मा और तापमान और उश्मा के अंतहरूपांतरन और उर्जा के अन्य रूपों की अवधारणाओं पर चर्चा करती है तापिय सम्यावस्था किसी निकाई की वह अवस्था है जिसमें स्थूल दर्शी चर जो निकाई को विशेष्टा प्रदान करते हैं समय के साथ नहीं बदलते हैं यदि दो निकाए A और B एक तीसरे निकाए C के साथ अलग-अलग समयावस्था में हैं तो निकाए A और B एक दूसरे के साथ समयावस्था में होते हैं निकाय को दी जाने वाली उर्जा का कुछ भाग निकाय की आंतरिक उर्जा बढ़ाने में और शेश वातावरन पर कारे करने में व्याय होता है किसी पदार्थ की विशिष्ट उश्मा, उश्मा की वह मात्रा होती है जो पदार्थ के एक कांक द्रवेमान का तापमान एक केल्विन या एक डिगरी सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक हो ऐसे उपकर्ण का निर्मान करना असंभव है जो जब एक चक्रिय प्रकरम में परिचालित हो तो एक ठंडे पिंड से गरम पिंड में उश्मा स्थानांतरण के अतिरिक्त कोई अन्य प्रभाव उत्पन्न ना करे ऐसे उपकरण का निर्वान करना असंभव है जो जब एक चक्रिय प्रकरम में परिचालित हो तो एक स्रोत से उश्मा लेकर इसे पूरी तरह से कारे में रुपांतरित कर दे